जे जे ने इंद्र बच्चों, देखो आज बाहर कितनी बारिश हो रही है, सब कुछ डैम्प डैम्प सा, मौस्ट सा हो गया है, देखो इस रेनी सीजन में कितने पेड़ पौदे ग्रीन हो गए हैं और रात को मच्छर, इंसेक्स, जीव आदी भी कुछ ज्यादा ही हो गए है है ना? ओ, अब समझ आया कि हमेशा विहार करने वाले, पैदल यात्रा करने वाले मुनी महराज, रेनी सीजन के इन चार महीनों में एक ही जगा पर क्यों रहते हैं? और इसे चातुर मास क्यों कहते हैं? चतु means four and मास यानि महीना, मतलब मन्त, तो रेनी सीजन में जीव उत्पत्ती बहुत ज्यादा हो जाती है इसलिए सभी मुनी महराज जीवों की रक्षा करने के लिए विहार नहीं करते, एक ही जगाए पर स्टेशनरी हो जाते हैं बहुत लॉंग टाइम पहले कुछ मुनी महराज जी चातुर मास के लिए deep forest या mountain पर जाकर तपस्या करते थे ऐसे ही गुण निदी नाम के एक महराज चातुर मास के समय पर एक mountain के उपर मौन होकर तपस्या कर रहे थे तब के प्रभाव से उसके इफेक्ट से गुर्णिदी महाराज को एक स्पेशल सूपर पावर प्राप्त थी चारण रिद्धी चारण मीन्स चलना, रिद्धी मीन्स पावर गुर्णिदी महाराज जी अपनी इस स्पेशल पावर से स्काय में कहीं भी चल सकते थे गाउं वालों के मन में महराज जी के प्रती बहुत श्रद्धा थी आप भी महराज जी के प्रती अपने मन में भक्ती श्रद्धा रखते हो ना तो वो महराज जी चातुर मास की चार महीने खतम होते ही माउंटेन को छोड़ कर आकाश मार्ग से कहीं और चले गए और किसी ने भी गाउं में उनको देखा ही नहीं सभी लोग तो 4 months complete होने का वेट कर रहे थे ताकि उसके बाद वो महराज जी के दर्शन करने जा सके सभी लोग महराज जी के दर्शन करने जाने ही वाले थे कि उसी टाइम मृदु मती नाम के एक दूसरे मुनिराज इस तक माउंटेन पर मेडिटेशन कर रहे थे इसलिए सब लोगों ने बहुत भक्ती से उनकी पूझा करी और उन्हें बहुत अच्छे जयार करवाया मृतु मती महराज जी वो भी बहुत सर्प्राइज हुए कि ये सारे लोग मुझे इतनी रिस्पेक्ट इतना सम्मान दे रहे हैं इतनी स्पेशल पूझा करा रहे हैं और बहुत अच्छे स्वादिष्ट यमी यमी आहार भी करा रहे हैं सब लोग भक्ती भाव से उनसे कह रहे थे कि हे मुनिराज यू आर ग्रेट आपने इतनी तपस्या की है कि आपको तो देव लोग भी आकर पूझा करते हैं आपकी तपस्या से आपको कितनी रिद्धिया प्राप्त हो गई हैं ये सब सुनकर भी मृदुमती महराज जी चु दियर ही नहीं किया वो तो अपना हार करने में मस्त रहे उनको बहुत स्वाध जवा रहा था खाना खाने में वो किसी से कुछ भी नहीं बोले और चुप चाप मूह नीचे करकर बैठे रहे और गुड़ निदी महराज बनकर अपनी पूझा करवाते रहे यूनो वाट ही ड और जिस मुनी धर्म से उनको देवगती और मोक्ष भी मिल सकता था उनको इस चीटिंग के कारण क्या मिला मालूम है उनको मिली तिरियंच गती in one of his next birds he became an animal he became an elephant हमें हमेशा ध्यान रखना है कि हम कभी भी माया चारी या चीटिंग ना करें हमेशा सरल बने रहे easy going आरजव धर्म यही तो सिखाता है हमें मन में हो सो वचन उचरिये वचन होए सो तन सो करिये मतलब जैसा हमारे मन में है हमें वैसा ही बोलना चाहिए और काम भी वैसा ही करना चाहिए तो आज से कोई चीटिंग नहीं करेंगे हम है ना अगर हमारी मिस्टेक हो जाए तो किसी और को ब्लेम नहीं करेंगे जब भी कभी हम मुबाइल टैबलेट या लैप्टॉप यूज करेंगे या कोई गेम भी खेलेंगे तो पेरेंट्स को जूट मूट ये नहीं बोलेंगे कि मम्मा मैं तो कुछ और ही कर रहा था करेंगे ना हम ऐसा ही बोलो उत्तम आर्जव धर्म की जै हो जै जिनेंद्र